कहते हैं कि बस चालक उन लोगों के लिए खुदा से कम नहीं होता जो लोग बस में सफ़र कर रहे होते हैं। बस चालक की भी कोशिश होती है कि वो लोगों को सुरक्षित और बिना परेशानी गंतव्य तक पहुंचाए, पर कई बार कुछ ऐसा हो जाता है कि हम बिना सोचे समझे आलोचना करने लग जाते हैं। वर्तमान में Social Media के दौर में तो किसी भी चीज़ को वायरल होने में समय नहीं लगता है। अभी Social Media पर पांच टायर वाली HRTC bus की फ़ोटो वायरल हो रही है। तस्वीरें रविवार की हैं। HRTC की ये बस सुबह Pathankot-Sanwal रूट पर रवाना हुई थी। इसे लेकर लोग काफ़ी मीम्स भी बना रहे हैं, वहीं कुछ HRTC प्रबंधन पर कटाक्ष भी कर रहे हैं। मामला HRTC के Pathankot depot से जुड़ा है। तस्वीरें वायरल होने के बाद प्रबंधन हरकत में आया और कार्रवाई शुरू की। निगम के चालक को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है ताकि वो प्रबंधन को लिखित तौर पर समूचे घटनाक्रम के बारे में अवगत करवाए। हालांकि मौखिक तौर पर जुटाई जानकारी में पता चला है कि Pathankot से करीब 100 किलोमीटर के सफ़र के बाद बस के दोनों ही पिछले टायर पंचर हो गए। बस में एक ही अतिरिक्त टायर था। गर्मी में लोग परेशान ना हों, इसके लिए चालक ने अतिरिक्त टायर लगाकर दुकान मिलने पर पंक्चर लगाने का निर्णय लिया। अतिरिक्त टायर लगाकर चालक ने धीरे धीरे बस को आगे बढ़ाना शुरू कर दिया ताकि पंक्चर की दुकान तक पहुंचकर पंक्चर लगाया जा सके। पर जब तक पंक्चर की दुकान मिलती, इससे पहले ही किसी ने फोटो खींच ली और Social Media पर वायरल कर दी। फोटो आते ही काफ़ी ज़्यादा वायरल भी होने लगी। कहीं ना कहीं Social Media पर फोटो वायरल करने वालों ने लोगों को परेशानी में न डालने वाले बस चालक को ही परेशानी में डाल दिया, क्योंकि बस चालक की मंशा कतई लोगों की जान जोखिम में डालना नहीं रही होगी। इसके साथ ही हम आपको मंडी के पंडोह हादसे की याद दिलाना चाहते हैं। यहाँ एक बस चालक ने अपनी जान गंवाकर उनतालीस लोगों की जिंदगियां बचा ली थी। पंडोह के पास मनाली से शिमला जा रही HRTC bus में तकनीकी खराबी आ गई और चालक ने अपनी दिशा से बस मोड़कर दूसरी दिशा में ले जाकर दीवार से टकराई। अगर बस उसी दिशा में जाती तो डैम में गिर सकती थी, ऐसे में जानों को बड़ा नुकसान होता। अब एक और चालक परिचालक की बात करें तो ये चालक परिचालक महिला के लिए फरिश्ता बने। HRTC की केलंग बस डिपो की रात्रिकालीन बस शनिवार को अपने निर्धारित रूट पर निकली। कांगड़ा में ढालपुर कुल्लू निवासी 40 वर्षीय इंदु भी बस में सवार हुई। रात करीब 9 बजे बैजनाथ के पास महिला को सांस लेने में दिक्कत होने लगी। महिला की हालत देखकर चालक मोहन सिंह और परिचालक पंकज ने महिला को जोगिंदरनगर अस्पताल ले जाने का निर्णय लिया। महिला को अस्पताल पहुंचाया गया। जोगिंदरनगर सिविल अस्पताल में ड्यूटी पर तैनात डॉक्टर अंकित ने महिला का उपचार शुरू किया। करीब एक घंटे बाद महिला की हालत में सुधार आया। हालत में सुधार होने के बाद बस अपने गंतव्य की ओर रवाना हुई। himachal से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए ewn24 news के साथ।
अगर आप अपने क्षेत्र की कोई समस्या या अन्य कोई खबर सरकार तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमसे संपर्क करें। आप अपनी न्यूज़ हमें भेज सकते हैं E W N twenty four news at the rate Gmail dot com या व्हाट्सएप नंबर eight nine eight eight seven six five two two five पर।